Hey everyone, आज मैं एक South Indian डिश को transform कर बनाने वाली हूँ एक Party Starter की रेसिपी जिसे मैं Chinese Twist देने वाली हूँ. तो चलिए, बनाते हैं इडली से एक unique डिश चिली इडली. आप इस रेसिपी को leftover या fresh इडली से भी बना सकते हैं, जिसे बनाना बहुत ही simple है. तो देखते हैं चिली इडली बनाने के लिए हमें कौन-कन से ingredients चाहिए? तो सबसे पहले इडली को गोट करने के लिए बाटर रेडी कर लेते हैं. तो इसके लिए एक बोल मिले तीन टेबल स्पून कॉनफलार, तीन टेबल स्पून मैदा और हाफ टी स्पून के करीब डाले नमक. पहले थोड़ा पानी ले और इसे विस्क से अच्छे से मिला ले. ऐसा करने से बैटर में कोई भी lumps या गाठे नहीं पड़ेंगी. फिर थोड़ा और पानी डाल कर इसका घोल सा रेडी कर ले. बैटर की कंसिस्टेंसी को ना तो गाड़ी रखे और ना पहुत पतली. ठीक इस तरह की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए बैटर की ताकि इडली अच्छे से कोट हो जाए. अब इडली के पीसिस को बैटर में डाले और अच्छे से कोट कर ले. सभी साइड अच्छे से बैटर में कोट हो जानी चाहिए. एक इडली को मैंने चार पार्ट में पहले से ही कट कर रेडी कर लिया था. आप देख सकते हैं इडली सभी साइट से अच्छ से कोट हो गई है अब ये तलने के लिए रेडी है अब एक कड़ाई में इडली फ्राई करने के लिए जादा कॉंटिटी में रिफाइन ओईल गर्म कर ले तेल गर्म हो चुका है अब हाई फ्लेम पर बैटर से कोट केवे इडली के पीसे को एक केक कर तेल में डाले तेल में इडली के पीसे को डालने के थोड़े देर के बाद ही इसे चलाते हुए पलटना है तेल में इडली छोड़ने पर अगर तुरंत इसे चलाएंगे तो ये एक दूसरे से छिपक जाएगी तो इस बात का ध्यान जरूर रखे फ्लेम को हाई बही रखे इसे इडली तेल कम अब्जॉर्ब करेगी इसे आप सभी साइड से गोल्डन होने तक फ्राई करे और इसे एक प्लेट में निकाल ले इसी तरह मैंने तीन बाचेज में इडली को फ्राई कर लिया है इडली को कम कॉंटिटी में ही फ्राई करे एक साथ बहुत सारी इडली डाल देंगे तो फ्राइ करने में आपको दिक्कत हो सकती है तो इस तरह से इडली को फ्राइ कर ले आप देख सकते हैं इसका कलर कितना पॉफेक्ट आया है बाहर से ये क्रंची है और अंदर से ये सॉफ्ट हमें चिली इडली बनाने के लिए ठीक ऐसी ही फ्राइड इडली चाहिए थी अब चलते हैं नेक्स प्रोसीजर की तरफ अब एक कढ़ाई ले और इसे अच्छे से हीट कर ले और डाले दो टेबल स्पून के करीब रिफाइंड ओयल फ्लेम को हाई पे ही रखे और इसमें डाले बारी कटेवे अद्रक और लेसिन और साथ में डाले एक चौप प्यांस और कुछ डाइस्ट प्यांस और इसे आधे से एक मिनिट के लिए चला ले Diced प्यास के लिए एक medium size के प्यास को square में cut कर इसके layers को अलग कर लेना है आधे से एक मिनट के बार डाले एक और आधा टेबल स्पून सोया sauce और इसे कुछ seconds के लिए चलाते हुए थोड़ा burn कर ले flame को hide पे ही रखे और फिर डाले दो टेबल स्पून टमेटो केचप एक टेबल स्पून ग्रीन चीली स्यास और एक टेबल स्पून रेड चीली स्यास मैंने यहां पे vinegar skip किया है आप चाहो तो वन टी स्पून के करी विनिगर इसमें आड़ कर सकते हो और इन्हें अच्छे से कुछ सेकेंड्स के लिए चला ले फिर डाले कैपसिकम कैपसिकम जादा ग्रीन और क्रंची रहे इसलिए मैंने कैपसिकम को सॉस को पकाने के बार डाला है आप चाहो तो अनियन के साथ भी इसे सौटे कर सकते हैं फिर डाले दो से तीन टेबल स्पून के करीब पानी और कुछ सेकेंड्स के लिए इसे चला ले और फिर डाले कॉन फ्लार की स्लरी स्लरी के लिए मैंने हाफ टेबल स्पून कॉन फ्लार और half tablespoon पानी दोनों को एक साथ mix कर लिया है और फिर इसमें add किया है कौन फ्लार की slurry डालते ही ये थोड़ी थिक होने लगीगी तो थोड़ा पानी add कर gravy को पतला कर ले फिर add करे स्वाध के अनुसा नमक याद रखे नमक idli fry करने के लिए जो batter बनाया था उसमें हमने डाला था और sauce में भी नमक थोड़ा रहता है तो नमक ध्यान से कम ही डाले और फिर taste कर नमक बाद में adjust कर ले अब जो idli fry कर ready किया था वो डालेंगे और idli को sauce के साथ अच्छे से मिला कर कोट कर लेंगे flame को medium high पे रख कर इसे मिला ले और last में chopped हरे प्यास के पत्ते डाल कर इसे garnish कर ले और ये लीजे यमी चिली इडली गर्मा गर्म सर्फ करने के लिए ready है अगर आपको मेरी ये चिली इडली की recipe अच्छी लगी तो मेरे चानल Food Up Beats को like, share और subscribe करना ना भूले Thank you, Take care कर दो